नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है हरीस और आप देख रहे हैं इलेक्टोनिस वर्मा तो दोस्तो आज का जो हमारा वीडियो है वो है कि हम अपने मल्टी मीटर से ट्रांजिस्टर को कैसे चेक कर सकते हैं और मेरे पास बहुत भाई यह भी पूछते हैं कि सर्जब सरकिट बोर्ड के अंदर जो ट्रांजिस्टर लगा होता है अगर वो खराब हो तो उसको हम कैसे चेक कर सकते हैं तो यहाँ पर मैं आपको दोनों तरीके बताऊँगा और यह भी बताऊँगा कि आप ट्रांजिस्टर को कैसे पहचान सकते हैं कि वो PNP है या NPN है और उसका E-meter कौन सा है उसका Base कौन सा है उसका Collector कौन सा है सिर्फ Multimeter की ही मदद से तो यहाँ पर मैं आपको दिखाता और यह ट्रांजिस्टर जो है अब हमें सिर्फ इसका नंबर पता है बाकी इसका कुछ भी नहीं पता अब यहाँ पर हमारे पास सिर्फ यह ट्रांजिस्टर है तो हम क्या करेंगे continuity की मूड पे जो हमारा beep बाला sign होता है वहाँ पर हम multimeter को रख लेंगे तो सबसे पहले हम क् 10 number पर लगाया तो हम में यहां पर अब भी कोई reading नहीं आ रही है अब क्या करेंगे यह वायर को चैंज पर देंगे यहओ लैटा वाला वायर वह वह पहले नंबर पर रख लेंगे और जो बिलेक वाला वायर है वो हम यहां रख देंगे अब देखिए हमें पिन नंबर 2 पे जो हमने देखिए रेड वाले को तो हमने पिन नंबर 1 पे रख दिया पिन नंबर 2 पे जब हमने ब्लेक वाले वायर को रखा तो हमारा यहाँ पर जो रीडिंग आ रहा है वो आ रहा है 546 के आसपास तो यहाँ पर मैं लिख देता हूं पांसो च्यालिस यह हमारा जो रीडिंग आया है पांसो च्यालिस अब यहाँ पर जो है फिर पिन नमबर तीन पर भी हम चेक करते हैं तो पिन नमबर तीन पर हमें मिला यहाँ पर 558 यानि कि 558 के आसपास अब देखे यहाँ पर जो पिन नमबर तीन पर जो हमें रीडिंग मिला वो हमें मिला 558 के आसपास तो देखे यह दो रीडिंग मिला अब हमें यह कैसे पता लगेगा कि इसके अंदर बेस कौन सा है, कलेक्टर कौन सा, इमीटर कौन सा है अब देखे मैं आपको बताता हूँ देखे जब मैंने यहाँ पर red वाले wire को रखा और यहाँ पर black से जब मैं चेक कर रहा हूँ तो देखे दो जीगे reading आ रही है यानि कि black wire रखने से यहाँ पर भी reading आ रही है black वाले से अब देखे मैंने जब बिलेक वाले वायर को यानि कि मैं अपने तरीके से समझा रहा हूं इससे आपको बहुत जल्दी समझ में आएगा अब देखे रेड वाला जब मैंने यहां वायर रखा तो यहां पर दो बार में रीटिंग आ रही है तो यहां पर यह हो गया हमारा N और N यानि कि बिलेक वायर है तो नेगटिव और नेगटिव यानि कि इन चीजों से हमारी जो रीडिंग आ रही है तो रीडिंग आ रही है अब देखे रीडिंग यहां पर तो हमारी ज़्यादा रीडिंग है यहां पर हमारी कम रीडिंग है अब देखे जहां पर red वाला wire रखा हुआ था और दोनों तरफ reading आ रही थी, तो यानि कि जो red वाला wire है, यह हो गया हमारा base, red वाला wire जो base हो गया, यानि कि जो पहली number की इसकी pin है, वो base हो गई, अब देखे जैसे कि यह transistor है, इसमें अब पहले number की जो pin हो गई, वो base हो गई, यह base हो गई, अब हमें पता लगानी है कि इसमें से collector और emitter कौन सा है, तो देखे जो emitter होता है, वो हमेसा ज़्यादा होता है, उसकी reading जो हमेसा ज़्यादा होती है, तो यह हो गया हमारा emitter, यानि कि इसकी reading ज़्यादा है, तो यह emitter हो गया, और इसकी reading हमारी कम है, तो यह collector हो गया, तो यानि कि यह वाला जो pin है, इसकी reading उपर वाली थी, तो यह collector हो गया, इसकी reading ज़्यादा थी, तो यह हमारा emitter हो गया, तो देखिए अब यहां पर यह PNN आ गया तो यानि कि यहां पर N double में आ गया तो यानि कि यह जो ट्रांजिस्टर है यह हो गया PN NPN यानि कि यह ट्रांजिस्टर हमारा NPN हो गया क्योंकि यहां पर N double आ गया P हमारा पहले आ गया तो यहां पर N double हो गया, तो यह transistor हमारा हो गया NPN, अब देखें मैं दूसरा transistor आपको दिखाता हूँ, देखें यह वाला जो transistor है हमारा, अब मैंने यह ले लिया, अब मैं इसको भी आपको चेक करके दिखाता हूँ, तो यह देखें यह वाला जो transistor लिया हमने यह है हमारा A940, यई 940 है अब हमें यह भी नहीं पता कि यह पन्हार्जेशिसर का बेसया क्लेक्टर mix क्यों युक्त पता है तो अब हम क्या करेंगे वह ही चीज यहाँ पर भी इस्तिमाल करेंगे देखिए मैं पहले यहाँ पर red वाली wire यहाँ रखता हूँ पहले नमबर की pin पर और दूसरे पर देखिए यहाँ पर मैं wire रख रहा हूँ और तीसरे पर भी रखा यानि कि कोई reading मिल नहीं रही है तो मैं wire को change कर दूँगा change करने से क्या होना चाहिए कि दो जगे reading आने चाहिए अगर दो जगे reading आ रही है तो आपका जो wire एक तुम सही रखा हुआ है आप देखिए पहले नमबर पे मैंने black वाला wire रख दिया और red वाले से जब मैं चेक कर रहा हूँ तो यहाँ पर मुझे reading मिल रही है 612 अब मैं आप reading मिल रही है 617 reading अब यहाँ पर हम यह भी लिख लेते हैं यह हो गई हमारी 617 reading अब यहाँ पर आपने देखा मैंने black वाला वायर रखा हुआ था तो black वाले वायर से मुझे और यह एन हो गया तो यहाँ पर अब क्या हुआ देखे ट्रांजिस्टर है हमारा इसके तीन प्रोग हो गए हमारे तीन जो टांग हो गई अब यहाँ पर देखे पी दो बार आ रहा है एन एक बार आ रहा है तो यानि कि यह जो ट्रांजिस्टर है यह हो गया पी एन पी तो यहां पर जो दूसरे नंबर की पिन पेस पर रीडिंग आई थी वो आई थी 612 और तीसरे नंबर पर जो रीडिंग आई थी वो आई थी 617 तो यानि कि इस वाले प्रोग पर जो हमने ब्लैक वाला वायर लगाया था तो यहां पर रीडिंग दोनों पर दिखा रहा था तो या तो ज्यादा का मतलब हुआ यह हमारा इमेटर हो गया तो इसका मतलब हमारा यह वाला जो पॉइंट है एमेटर हो इस तरीके से हम जो है इसे ट्रांजिस्टर को चेक कर सकते हैं। बहुत आसान तरिके से अब देखे हैं यहांे हमारा यह 35 का transistor है तो इसकी ट्रांगे कुछ हमें अलग मिलती है तो इसको भी मैं आपको check करके दिखाता हूँ तो यह जादा तर तो यह सारे भाहियों को पता है कि यह NPN transistor ही होता है अब देखे NPN का मतलब हुआ कि इसमें N दो बार आ रहा है और P एक बार आ रहा है तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा जो इसका base वाला point है उस पर red वाली wire रख दूँगा यानि कि P एक बार है तो मैं एक बार यहाँ पर red वाला wire रखूँगा और N दो बार है तो black वाली wire यहां रखूँगा तो यहां पर देखे मैं collector पर जब इसकी voltage चेक करता हूँ तो मुझे इसकी voltage मिलती है 597 यानि कि 597 इसकी collector पर voltage मिल रही है और जब मैं E meter पर चेक करूँगा तो E meter पर मिल लिए 6211 पास तो आपने देखा कि कितने ही आसन तरीके से हमने इसे चेक कर लिया यानि कि इसका यह E meter है क्योंकि इसके अंदर voltage जदा आ रही है और collector पर voltage कम है तो यह हमारा body जो है यह collector हो गया और base हमारा यह हो गया तो मैंने यहां red वाला wire रखा था तो इसका मतलब क्या हुआ कि यह हमारा NPN transistor है क्योंकि इसमें P एक बार आ रहा है और N दो बार आ रहा है क्योंकि N के अंदर जो reading आ रही है यहां पर भी N पर reading आ रही है और यहां पर भी reading आ रही है अब देखे मैं आपको दिखाता हूँ चेक करूँगा तो देखे यहां पर तो reading दिखा रहा है और यहां पर जब चेक करूँगा तो यहां पर देखे इसके अंदर बीप आ रही है यानि continuity विल्कु शोट दिखा रहा है तो अब हम क्या करेंगे कि इसको जो है एक बार जो हमारा board है उससे बाहर निकालेंगे यानि कि यह देखेंगे बाहर निकालने के बाद भी शोट दिखा रहा है यानि कि देखेंगे बाहर निकालने के बाद जब हम इसे चेक करेंगे तो यह sorting दिखाएगा तो यह खराब है अब मैं इसको दुबारा चेक करूँगा कि जो यह बोड के अंदर सोटिंग दिखा रहा था अब यहां सोटिंग है यह नहीं है तो यहां पर मैं इसके अंदर यह वायर रख दूँगा चेक करूँगा यहां पर रिटिंग दिखा रहा है तो इस तरीके से जो है लगा तो जहाँ तक है यहां हम वर्ड जो यह वक्क हो जाएगा और बढ़िय करेगा तो इस तरीके से insurance रंजिस्टरों को चेक करते हैं और बेस कलेक्टर इमीटर की पता लगाते हैं तो दोस्तों मेरी ये वीडियो आपको कैसी लगी अगर अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करना सेर करना सस्क्राइब करना और बैल का आकन को जरूर दवाना क्यूंकि मैं आगे भी आपके लि को जरूर सब्सक्राइब करें